अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और इंस्टेंट यानी कि तत्काल वीडियो में। और ये तत्काल वीडियो मैं इसलिए अपलोड की हूँ क्योंकि जितने भी टेंथ और ट्वेल्थ क्लास वाले स्टूडेंट हैं जिनका एग्ज़ाम हाल ही में हुआ है, उनके साथ एक गंभीर मामला देखने को मिला है। और ये मामला सिर्फ इसी साल नहीं बल्कि इसके पिछले साल भी देखने को मिला था और लगभग हर साल देखने को मिलता है। और इस साल ये मामला और भी ज़्यादा गंभीर हो गया क्योंकि आप लोग जानते ही हैं कि 2019 में कोविड नाइन्टीन आया था और अभी कौन सा साल चल रहा है, 2022 चल रहा है। अभी भी कोविड नाइन्टीन जो है पूरी तरीके से ख़त्म नहीं हुआ है, कई तरीके के कोविड का म्यूटेशन चल रहा है। और जिन लोगों के पास 2019 का पैसा था वो 2020-21 तक चलाए और 2022 आते आते उनका सारा पैसा ख़त्म हो गया और 2022 में सभी लोग पूरी तरीके से बेरोज़गार हो गए, काफ़ी बेरोज़गारी बढ़ गई। और इस बेरोज़गारी में रोज़गार तो चाहिए, लेकिन रोज़गार के तरीके को लोगों ने बदल दिया है, पैसे कमाने के तरीके को बदल दिया है। अब लोग जो है एक दूसरे को ठग कर, चापलूसी करके, धोखा देकर और बेवकूफ़ बनाकर पैसा कमाने की कोशिश कर रहे हैं। और ये पैसा कमाने का जो तरीका है सबसे ज़्यादा यूज़ किया जा रहा है स्टूडेंट के साथ। देखिए हुआ क्या है, मैं आप लोगों को सारा मामला एक एक करके बताती हूँ। टेंथ और ट्वेल्थ क्लास का एग्ज़ाम हर साल होता है और हर साल एग्ज़ाम होने के बाद कॉपी जांच होने की प्रक्रिया शुरू होती है। और जितने भी टेंथ और ट्वेल्थ क्लास वाले स्टूडेंट हैं जो एग्ज़ाम देकर आए रहते हैं वो भ्रमित और संकोच में रहते हैं कि पता नहीं मेरा रिज़ल्ट कैसा आएगा। भले ही उनका एग्ज़ाम बहुत ही बढ़िया गया हो, पढ़ने में कितना भी बेहतर क्यों ना हो, वो स्टूडेंट को लग रहा है कि हाँ मेरा रिज़ल्ट बहुत ही बढ़िया आएगा, मैं बहुत अच्छा लिख कर आया हूँ, मेरा एग्ज़ाम बहुत अच्छा गया है, उसका दिल गवाही दे रहा है कि हाँ मेरा रिज़ल्ट बहुत ही बढ़िया आएगा, लेकिन फिर भी वो थोड़ा संकोच में रहता है और डरा रहता है कि पता नहीं मेरा रिज़ल्ट कैसा आएगा, मेरे हिसाब से तो इतना आना चाहिए। और वो स्टूडेंट जिनका मतलब एग्ज़ाम अच्छा नहीं गया रहता है वो तो पहले से ही संकोच में रहते हैं कि पता नहीं अब मेरा रिज़ल्ट कैसा आएगा, मेरा तो एग्ज़ाम अच्छा से नहीं गया है, अब मैं फेल हो जाऊंगा कि नहीं होगा, मतलब रिज़ल्ट आएगा तो मालूम चलेगा। वो पहले से ही डरे रहते हैं जिनका एग्ज़ाम अच्छा से नहीं गया रहता है वो, ठीक है। अब इसी बीच जो है ना कुछ फर्जी लोग इस मौके का फ़ायदा उठाते हैं। इधर कॉपी जांच होने की प्रक्रिया शुरू रहती है और स्टूडेंट घबराए रहते हैं, संकोच में रहते हैं कि पता नहीं मेरा रिजल्ट कैसा आएगा। और इसी बीच कुछ फर्जी कॉल आते हैं टेंथ और ट्वेल्थ क्लास वाले स्टूडेंट के पास। सभी स्टूडेंट के पास नहीं आता है, कुछ ही स्टूडेंट के पास इस तरह के फर्जी कॉल आते हैं। और ये फर्जी कॉल सच में कोई कॉपी जांच करने वाले या फिर एग्जामिनर के पास से नहीं आता है। ये फर्जी कॉल कुछ फर्जी लोग होते हैं, कोई फर्जी इंसान होता है जो आपके पास कॉल करता है और जिसके पास आप लोगों का सारा डाटा, सारा इन्फॉर्मेशन रहता है कि आपका नाम क्या है, आपके माता पिता का नाम क्या है, आपका रोल कोड, रोल नंबर, आपका एड्रेस, आपका मोबाइल नंबर, हर चीज़, सारा इन्फॉर्मेशन उसके पास रहता है। क्योंकि आप फॉर्म भरवाते समय ये सारा इन्फॉर्मेशन दिए रहते हैं, एडमिट कार्ड पर भी ये लिखा रहता है आपका नाम, पता और उसके बाद से आपके माता पिता का नाम, ठीक है। और उसके बाद से फॉर्म भरवाते समय आप लोग दिए भी रहते हैं। तो ये सारा इंफॉर्मेशन उस फर्जी इंसान के पास रहता है। अब देखिए यहाँ पर स्टूडेंट पहले से ही डरे हुए हैं, पहले से ही संकोच में है कि पता नहीं मेरा रिजल्ट कैसा आएगा, अच्छा है कि ख़राब आएगा, ऊपर से इस तरह के कॉल आ जाते हैं, ठीक है। अब ये फर्जी लोग जो है फर्जी कॉल करके देखिए किस तरह मतलब बातें करते हैं आप लोगों से। सबसे पहले तो वो कॉल करते हैं और उसके बाद से कहते हैं कि आप ये बोल रहे हैं, मतलब आप लोगों का नाम लेंगे कि आप ये बोल रहे हैं या फिर आप ये बोल रही हैं, ठीक है। अब आप लोग अपना नाम सुनकर बोलेंगे कि हाँ जी मैं ही बोल रहा हूँ, बताइए क्या काम है, या फिर जी मैं ही बोल रही हूँ, बताइए क्या काम है। अब वो इंसान कहता है कि मैं बिहार बोर्ड की तरफ से बोल रहा हूँ और आपकी कॉपी मेरे पास है, मेरे सामने रखी हुई है और आप इस सब्जेक्ट में फेल हो गए हैं। कोई भी एक सब्जेक्ट बता देगा, ज़्यादातर मैथ बताता है लोग, क्योंकि लगभग स्टूडेंट जो है ना मैथ में कमज़ोर होते हैं। तो कोई भी वो फर्जी इंसान एक सब्जेक्ट बता देगा और कहेगा कि आप इस सब्जेक्ट में फेल हो गए, आपका नंबर कम है। और वो आपको विश्वास दिलाने के लिए आपका माता पिता का नाम भी बताएगा, रोल कोड रोल नंबर भी बताएगा, ठीक है, ताकि आप लोग विश्वास कर सके कि वो इंसान जो है बिहार बोर्ड की तरफ से बोल रहा है। और कोई भी स्टूडेंट है उसका नाम, रोल कोड, रोल नंबर, यहाँ तक कि उसके माता पिता का नाम बता दिया जाए तो कोई भी स्टूडेंट आसानी से विश्वास कर लेगा कि हाँ वो इंसान बिहार बोर्ड की तरफ से बोल रहा है। और यही घटना स्टूडेंट के साथ होती है, वो आसानी से विश्वास कर लेते हैं उस फर्जी इंसान पर। अब वो कहता है कि आपका इस सब्जेक्ट में नंबर कम है, मैं चाहता हूँ कि आपका नंबर बढ़ा कर दे दूँ। अब ये बात सुनकर कोई भी स्टूडेंट बेचैन हो जाता है, जी सर, जी सर बिल्कुल, बोलिए मुझे क्या करना होगा, नंबर बढ़ाइए। ये खुद से ही सवाल उठाता है कि बोलिए मुझे क्या करना होगा, ठीक है। अब वो फर्जी इंसान कहता है कि देखिए कुछ करना नहीं है, एक तो कोई नंबर दे देगा और बोलेगा कि गूगल पे या फ़ोन पे के ज़रिए आपसे पैसा पे करवाएगा, हज़ार दो हज़ार तीन हज़ार जितना भी उसका मन कर रहा है उतना पैसा पे करवा लेगा, या फिर आप लोगों से कुछ भी करवा सकता है, रिचार्ज करवा सकता है, जो कुछ भी, मतलब वो आप लोगों से कुछ भी करवा सकता है। और आप क्या करते हैं, उसकी बातों में आकर अपना हज़ार दो हज़ार रुपया खो देते हैं, जबकि वो इंसान फर्जी होता है और फर्जी बातें करता है। अब कोई स्टूडेंट चालाकी करता है, बोलता है कि नहीं मतलब आ, मैं जितना लिखा हूँ उसी के हिसाब से मेरा नंबर आएगा, वो विश्वास नहीं भी करता है ना तो भी अब यहाँ से वो जो फर्जी इंसान है उसको डराना धमकाना शुरू कर देता है। अब यहाँ पर स्टूडेंट चालाकी दिखाते हैं कि नहीं मैं जितना लिखा हूँ उसी के हिसाब से मेरा नंबर आएगा, रहने दीजिए आप मेरा नंबर मत बढ़ाइए, ठीक है। तो अब वहाँ से अब वो जो फर्जी इंसान है वो धमकाने की कोशिश करने लगता है, ठीक है तब आप देख लीजिएगा रिजल्ट रिजल्ट आएगा नहीं, ठीक है, अब जब आप फेल हो जाइएगा तब मेरे पास कॉल नहीं कीजिएगा क्योंकि उस वक्त कुछ नहीं हो सकता है, जो भी हो सकता है अभी हो सकता है, ठीक है। मतलब आप लोगों को मीठा मीठा धमकाने की कोशिश करेगा वो फर्जी इंसान। और कितना भी ब्रिलियंट और ब्रॉड माइंडेड इंसान क्यों ना हो, स्टूडेंट क्यों ना हो, वो क्या करेगा, उसकी झांसे में आ जाता है और वो अपना हज़ार दो हज़ार रुपये खो देता है। लेकिन उस स्टूडेंट का उतना ही नंबर आएगा जितना वो एग्ज़ाम में लिख कर आया है। वो भले ही पैसा दे दिया, लेकिन पैसा वो बिहार बोर्ड के किसी सदस्य के पास नहीं गया, बिहार बोर्ड के पास नहीं गया, वो तो फर्जी इंसान था जो कि लूट लिया।
उस स्टूडेंट का नंबर उतना ही आएगा जितना वो लिख कर आया है, ठीक है, भले ही वो पैसा दे दिया। अब जो स्टूडेंट अच्छा से लिख कर आए हैं उनका एग्ज़ाम बढ़िया गया है, जिनको लग रहा था कि हाँ मेरा रिजल्ट बहुत बढ़िया आएगा, उनका तो आ जाएगा और विश्वास कर लेंगे क्या कि मैं पैसा दिया था तभी मेरा रिजल्ट बहुत बढ़िया आया। और वो स्टूडेंट जिनको लग रहा था कि मेरा एग्ज़ाम बहुत बढ़िया नहीं गया है, ठीक है, मेरा रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा, मैं फेल हो जाऊंगा, तो वो सच में फेल होंगे। भले ही वो स्टूडेंट जो है पैसा दिया है फर्जी इंसान को, लेकिन वो फर्जी इंसान जो पैसा लिया है, क्या वो पैसा बिहार बोर्ड के पास पहुंचा? नहीं, वो फर्जी इंसान तो खुद लूट गया। और उस स्टूडेंट का रिजल्ट उतना ही आएगा जितना वो लिख कर आया है। उसको लग रहा था कि हम फेल हो जाएंगे, तो वो सच में फेल होगा, क्योंकि जितना वो लिख कर आया था उतना ही उसको रिजल्ट आएगा, ठीक है। तो ये बीच में जो फर्जी इंसान होते हैं वो घुस जाते हैं और पैसा लूट लेते हैं। लेकिन स्टूडेंट जितना मेहनत किए रहते हैं और जितना एग्जाम में लिख कर आए रहते हैं, बस उसके हिसाब से उनको रिजल्ट मिल जाता है। रिजल्ट तो उतना ही आएगा जितना आप लिख कर आए हैं। कई जगह तो ऐसे अफवाह फैलते हैं कि मतलब कॉपी जांच करने वाला जो है ना मेरे ही बगल से जा रहा है या फिर मेरा ही दोस्त है, कॉपी जाँच करने जाता है, वो पैसा मांगेगा तो दे देना, वो तुम्हारा नंबर बढ़ा देगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। भले ही कॉपी जांच करने वाला आपके बगल से आपका दोस्त ही क्यों ना जा रहा हो, लेकिन वो चाह कर भी किसी भी स्टूडेंट का नंबर नहीं बढ़ा सकता। अब आप लोग कहेंगे कि मैं आपकी बातों पर कैसे विश्वास कर लूँ, आप तो बोल रही है कि कोई भी मतलब इंसान जो है जांच करने वाला जाकर किसी भी स्टूडेंट का नंबर नहीं बढ़ा सकता, मैं आपकी बातों पर कैसे विश्वास कर लूँ? आप लोगों के मन में ये ज़रूर सवाल उठ रहा होगा। तो अब मैं बताती हूँ क्यों, ज़रा ध्यान से सुनिएगा। जब आप लोगों की कॉपी जाँच होती है ना, तो उस वक्त आपकी कॉपी पर जहाँ पर आप लोगों का नाम, रोल कोड, रोल नंबर लिखा रहता है और डिटेल्स लिखा रहता है, वहाँ पर बार कोड चढ़ा दिया जाता है, ठीक है, ताकि आप लोगों का रोल कोड, रोल नंबर और नाम वगैरह जो भी डिटेल्स है वो ढक जाए। जिस तरह आप लोग देखें कार्बन चढ़ाया जाता है, बिल्कुल उसी तरह उस कॉपी पर जहाँ पर आप लोगों का रोल कोड, रोल नंबर लिखा था, बार कोड चढ़ा दिया जाता है आप लोगों का डिटेल्स ढकने के लिए। अब जो एग्ज़ाम की कॉपी जांच करने वाला है, बस उसको जाना है और कॉपी जांच करना है, ये देखना है कि स्टूडेंट कितना लिखा है और लिखने के हिसाब से कितना उसको नंबर देना चाहिए। बस उस कॉपी जांच करने वाले को जांच करना है और नंबर देना है। इससे उसको कोई मतलब नहीं है कि ये किसका कॉपी है और इसका रोल कोड, रोल नंबर क्या है, बस उसको जाँच करना है। अब आप ही लोग खुद सोचिए कि क्या वो चाह कर भी किसी भी स्टूडेंट का नंबर बढ़ा सकता है? अगर आप लोग उसको पैसा देंगे तो उसको क्या मालूम कि कौन सी कॉपी कौन से स्टूडेंट का है, नहीं ना मालूम है, तो वो कैसे बढ़ा सकता है? वो जो कॉपी जांच करने वाला है वो चाह कर भी खुद के स्टूडेंट का, उसका खुद का क्यों ना स्टूडेंट हो, खुद के भी स्टूडेंट का नंबर नहीं बढ़ा सकता है, क्योंकि रोल कोड, रोल नंबर और नाम की जगह बार कोड चढ़ा दिया जाता है ताकि जो कॉपी जांच करने वाला है वो खुद के भी स्टूडेंट का नंबर ना बढ़ा कर दे, ठीक है। तो इस तरह होता है। I think आप लोगों को मेरी बातों पर विश्वास हुआ होगा। और मज़े की बात तो ये है कि एग्ज़ाम के पहले और एग्ज़ाम के बाद भी कुछ लोग ऐसे देखने को मिलते हैं जो स्टूडेंट के साथ फेस टू फेस बातें कर कर पैसा लूटते हैं। मतलब इस तरह के फर्जी कॉल करके तो फर्जी लोग लूटते ही लूटते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो स्टूडेंट से फेस टू फेस बातें कर कर लूटते हैं।
देखिए होता क्या है, ये भी सिचुएशन मैं आप लोगों को बताती हूँ। एग्ज़ाम से एक दो दिन पहले या फिर एक दो घंटा पहले कुछ लोग ऐसे मिलते हैं जो कहते हैं कि तुम मुझे अपना रोल कोड, रोल नंबर दे दो, अपना नाम बता दो और कुछ पैसे दे दो, हज़ार दो हज़ार दे दो, या फिर वो पाँच हज़ार भी मांग सकते हैं, जितना हो सके, ठीक है, उनके मर्जी के ऊपर है, जितना पैसा मांग सकते हैं वो मांग लेंगे। और कहेंगे क्या कि मेरा आदमी जो है तुम्हें एग्ज़ाम की एक दो घंटा पहले आंसर की ले जाकर दे देगा और तुम आराम से आंसर की देख लेना, तुम्हारा एग्ज़ाम बहुत बढ़िया जाएगा, जाओ, ठीक है। अब यहाँ पर वो स्टूडेंट जो साल भर पढ़ाई नहीं किए हैं वो तो लालच में आएंगे ही आएंगे, उसके साथ साथ वो भी स्टूडेंट जो साल भर पढ़ाई किया है, मेहनत किया है, वो भी लालच में आ जाएगा कि ये बंदा जो है वो एग्ज़ाम के एक दो घंटा पहले मुझे आंसर की दे देगा, तो इससे बड़ी खुशी की बात क्या हो सकती है, एग्ज़ाम के पहले ही मुझे आंसर मिल जाएगा, ठीक है। अब वो क्या करते हैं, जो स्टूडेंट साल भर पढ़ाई भी किए रहते हैं वो भी, और जो नहीं भी किए रहते हैं वो दोनों लालच में आकर उस बंदे को पैसे दे देते हैं, ठीक है। वो इंसान पैसा ले लेता है। अब स्टूडेंट जो है वो तो एग्ज़ाम देने चले जाता है, एग्ज़ाम हो भी जाता है, लेकिन उस इंसान को जो पैसा दिए रहते हैं उस इंसान का आदमी उनको आंसर की ले जाकर देता ही नहीं है, एग्ज़ाम हो भी जाता है। अब स्टूडेंट जो है वो जाते हैं उस इंसान के पास जिसको वो पैसा दिए रहते हैं और मांगते हैं पैसा कि आप तो मतलब आंसर की भेजाए नहीं, आप बोले थे कि एक दो घंटा पहले आंसर की भेजा देंगे, लेकिन आप भेजाए नहीं, हम लोग का पैसा वापस कीजिए। अब ये बात सुनकर ना वो इंसान अब स्टूडेंट को डराने धमकाने की कोशिश करता है, डराने लगता है, धमकाने लगता है कि तुम ऐसे बात करोगे मुझसे, मैं चाहूँगा तो तुम्हारा कॉपी रद्द करवा सकता हूँ, इस तरह से डराता धमकाता है। अब स्टूडेंट बेचारे क्या करेंगे, वो वो सोचते हैं कि छोड़ लो अब जाने दो, पैसा जो गया हाथ से चला गया, हज़ार दो हज़ार चला गया। और यही होता है स्टूडेंट के साथ, हज़ार दो हज़ार हाथ से खो देते हैं। इसी तरह एग्जाम के बाद भी मामला देखने को मिलता है, फेस टू फेस धोखा देने वाला, ठीक है। जैसे ही स्टूडेंट एग्जाम देकर बाहर निकलते हैं तो अब देखिए होता क्या है, एग्जाम के पहले वाला तो मामला आप लोग समझ गए, अब देखिए यहाँ पर उसी तरह के लोग मिलेंगे। अब वो कहते हैं कि देखो तुम अपना रोल कोड और रोल नंबर और एडमिट कार्ड का जिरॉक्स दे दो और मुझे कुछ पैसा दे दो, दस बीस हज़ार बोलेगा या फिर उसके ऊपर है तीस हज़ार भी बोल सकता है, चालीस हज़ार भी मांग सकता है, उसके उसके मर्जी के ऊपर है, ठीक है। और कहता है कि मैं तुम्हारा नंबर बढ़वा दूंगा, तुम पास हो जाओगे, ठीक है। अब यहाँ पर स्टूडेंट खुद से ही सवाल उठाते हैं कि अगर मैं पास नहीं हुआ तो, मेरा बढ़िया रिजल्ट नहीं आया तो, तो अब वो कैंडिडेट कहता है तो फिर मैं पैसा वापस कर दूंगा, ठीक है। अब स्टूडेंट कहता है कि तो अगर मैं कैसे विश्वास कर लूँ कि आप मेरा पैसा वापस कर देंगे, तो एग्रीमेंट बनता है, एग्रीमेंट पर वो इंसान साइन भी कर देता है, ठीक है। अब उसके बाद से वो पैसा ले लेता है और आप लोगों का रिजल्ट जो है दो तीन महीने के बाद ना आता है, तो दो तीन महीने के बाद जब आप लोगों का रिजल्ट आता है उस वक्त वो आपका एडमिट कार्ड लिए रहता है और जैसे ही आप लोगों का रिजल्ट आता है तो आपका रोल कार्ड और रोल नंबर के जरिए आप लोगों का रिजल्ट चेक करता है कि आप लोगों का रिजल्ट कितना आया है, फर्स्ट डिवीजन आया है कि सेकेंड डिवीजन की फेल हो गए हैं आप लोग, ठीक है। अगर आप लोगों का फर्स्ट डिवीजन आया है, आप लोग जितना जिस तरह लिखे हैं एग्जाम में, आप लोगों के लिखने के हिसाब से अगर आप फर्स्ट डिवीजन आ गए तो फ़ोन कर कर बोलेगा कि देखो तुम पैसे दिए थे ना, मैं तुम्हें फर्स्ट डिवीजन ला दिया, ठीक है, मैं पैसा दिया था बिहार बोर्ड को और वो तुम्हें वो घूस वूस देकर मैं थोड़ा बढ़वा दिया और तुम फर्स्ट डिवीज़न आ गए, ठीक है। अब वो स्टूडेंट सोचता है कि चलो मैं पैसा दिया था तो मेरा बढ़ा, मतलब मैं फर्स्ट डिवीज़न आ गया, ठीक है। अगर सेकंड डिवीज़न आया तो सेकंड वो फ़ोन कर कर बोलेगा देखिए आप सेकंड डिवीज़न आ गए, मैं थोड़ा नंबर बढ़वा दिया, ठीक है। तो वो स्टूडेंट सोचेगा कि चलो मैं पैसा दिया था तो मेरा नंबर बढ़ गया। और अगर आप लोग फेल आ गए तो अब आप लोग जाएंगे उस इंसान से पैसा मांगने के लिए, तो आप लोग जाएंगे तो आप लोगों को पैसा वापस कर देगा। वो जो पैसा रखा था अब आप आते हैं और आपको लौटा देता है अगर आप लोग फेल हो गए हैं तो। लेकिन वो दो तीन महीना रखकर उस पैसे से इंटरेस्ट तो कमा लेता है, क्योंकि मतलब जो आप लोगों का वो पैसा लेकर रखा था दस बीस हज़ार जितना भी, तो एक स्टूडेंट से थोड़ा ना लिया होगा। इसी तरह मतलब मान लीजिए एक स्टूडेंट से वो पाँच हज़ार लिया होगा तो दस स्टूडेंट से पाँच पाँच हज़ार मतलब उसके पास पचास हज़ार हो गया होगा। दो तीन महीना रखकर ये आप लोगों के पैसा से वो इंटरेस्ट कमा रहा होगा। भले आप फेल हो गए तो लौटा दिया और फर्स्ट हो गए तो अपने पास ही रख लेता है। तो इस तरह कई तरीके से आप लोगों को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करता है। हाँ, मैं मानती हूँ कि बेरोज़गारी काफ़ी बढ़ गई है, लेकिन रोज़गार पाने के लिए इस तरह का माध्यम बिल्कुल भी नहीं अपनाना चाहिए और छात्रों को तो मतलब बिल्कुल ये कतई गलत है। तो अंत में मैं आप सभी लोगों से यही कहना चाहती हूँ कि इस तरह के फर्जी बातों पर और फर्जी कॉल पर बिल्कुल भी विश्वास ना करें। जहाँ भी इस तरह की बातें होती है वहाँ से दूर चले जाए, हट जाए। और इस तरह के फर्जी कॉल आते हैं तो आप काट दीजिए, फ़ोन ही मत उठाइए। अभी आप लोग फ्री हैं, एग्ज़ाम के बाद दो तीन महीना आपके पास कोई काम थोड़ा ना, फ्री है, तो इस तरह के मामले में आप ज़रूर टांग अड़ाने की कोशिश करेंगे, इस तरह के बातों में आप, फर्जी बातों में आप लोग ज़रूर आएंगे। इसीलिए आप क्या करें, आप लोगों के लिए बेहतर होगा कि आप अपने आप को कहीं बिजी कर लें, कहीं घूमने उमने टूर और पर चले जाइए, नहीं तो कोई इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स ज्वाइन कर लीजिए, नहीं तो कोई कंप्यूटर क्लास ज्वाइन कर लीजिए, मतलब कहीं अपने आप को बिजी कर लीजिए ताकि आप इस तरह के अफवाहों में, इस तरह के मामलों में ना पड़े। किसी भी हाल में इस तरह के फर्जी बातों पर आप लोगों को विश्वास नहीं करना है, ठीक है। तो जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई वो समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद से ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है तो इसीलिए इसको सबसे ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी स्टूडेंट के पास ये पहुंचे और वो पहले से ही सतर्क रहे और इस तरह के फर्जी बातों में वो ना आए, ठीक है। और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मेरी रोज़ आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।